साथियों दिल्ली में लोकतंदर की जडों पे बहुत बड़ी चोट पहुच रही है हम दिल्ली के सांसद, सभी सांसद, सातो के सातो सांसद लगातार दिल्ली के जनता के प्रशनकोजों के सामने ला रहे हैं लेकिन हमें इस बात का बहुत दुख होता है कि जहां दिल्ली में एक पर एक घोटाले होते जा रहे हैं वहीं दिल्ली में जिनका नाम कहीं महाठग है, महाजूटे हैं अपनी बातों से लगातार पलटने वाले लोग ऐसे अरविंद केजरिवाल गैंग कभी भी दिल्ली की जनता के प्रस्ण पे जवाब देने को तयार नहीं है जरूरत है आज कि दिल्ली की जनता को ये गरंटी मिले कि जो घोटाले हुए हैं वो वापस कैसे दिल्ली के खजाने में पैसे आएंगे गरंटी इस बात की चाहिए कि भरस्टाचारी कैसे सलाखों के पीछे जाने चाहिए गरंटी इस बात की हमें चाहिए कि दिल्ली के बच्चों की दिल्ली के महिलाओं की जो गली गली शराब की दुकान खोलने का एक प्रयास किया गया उस पर नयाय कैसे हो इन सारी बातों का जवाब नहीं मिल रहा और जो लोग लोगतंत्र का सपत लेके संविधान की सपत लेकरके भोली भाली जनता को ठग करके कुर्सियों पे बैठ गए उनके जुबान से कुछ ऐसी बातें निकल रही है जो इसु को डाइवर्ट करने वाली हैं लेकिन बहुत ही दुर्भावना पुर्ण है जूट से भरी हुई है और ऐसे प्रयास को डिल्ली की जनता या हम डिल्ली के सांसद साथ हो हम इनको बहुत गंभीरता से लेते हैं हम गंभीरता से बात भी करते हैं गंभीरता से सवाल का जवाब भी चाहते हैं हम सभी सांसदों ने जो पीछे घटना होई है जब सराब घोटाला हुआ हज़ारो करोड का हमने बार बार उस पे सवाल किये सवाल आज सब को याद है लेकिन उसका जबाब देने की बजाय देखा गया कि दिल्ली के अरविंद केजरिवाल गैंग उनकी सरकार के कुछ कई चुनिंदा लोग उन लोगों ने जूटे आरोप लगाए और बात ऐसी करी जो सब के लिया शरीकाविसे बना हुआ है उनके हाला कि जो स्टेट्मेंट से बदलते गए पहले कहते हैं बहुत अच्छा ये शराब का मॉडल है रेवन्यू मॉडल है जब जाच सुरू होती है वापस ले लेते है जब जाच में आगे बढ़ती है सीवी आई तो बोलते हैं ये एलजी दोसी है फिर बोलते हैं मनी स इसी सोदिया को खरीदने की बात हो रही है फिर कहते हमारे विदायकों को खरीदने की बात हो रही है हम इन प्रशनों को बहुत गंभीरता से लिये हैं और हम सभी ने माननी ये LG महोदे को एक चिठी लिखी हम सबने एक डिमांड करी है जैसा है आप सबको जानकारी है कि ऐसे जूटे, मिसलेडिंग, डैवर्जनरी, दुर्भावना पुरुन स्टेट्मेंट पब्लिक डोमेन में दिये गए क्या कहा गया? स्वयम डिल्ली के सियम अर्विंद केजरिवाल ने ये कहा कि डिप्टी सियम स्री मनिस सिसोदिया और दूसरे जो आपके नेता है उनको भारतिय जनता पार्टी ने खरीदने की कोशिस की उन्होंने कहा कि आप पेमेले को कॉल आया दे गौट कॉल्स प्रॉम बीजेपी आज हम बहुत गंभीरता के साथ मानने इलजी महोदे को ये पत्र हम सबने लिखी है ये सब के हाथों में पत्र है एक बार सभी लोग अपने हाथ में ले लेंगे ये पत्र की कॉपी भी हम आपको देंगे इस पत्र से एक एक चीज अस्पष्ट है सिंपल सी बात है कि हम पब्लिक डोमेन में की गई इन बातों को हम बहुत गंभीरता से ले रहे हैं जब किसी को कॉल आता है तो छुप नहीं सकता अब समय आ गया है कि ये फैसला हो जाए कि किसका कॉल आया या कौन व्यक्ति आपके पास आया या कौन मेसेज लेके आया इन सारी बातों का दिल्ली के हम सातो सांसद भारती जनता पार्टी इसका जबाब चाहते हैं और इसकी जब तक जाच नहीं होगी तब तक हम सत्य तक नहीं पहुच पाएंगे और जाच भी ऐसी वैसी नहीं होनी चाहिए जाच फॉरेंसिक होनी चाहिए जब फॉरेंसिक जाच होगी तब पता चलेगा केरविन केजरिवाल जी ने कहा कि आप पेमेलेज हैड गॉट कॉल्स प्रम दे बीजेपी वेर दे वेर ओफ़र्ड यूज अमाउंट्स अव कैश तु ट्रांसफर देर एलिगेंस टु दे बीजेपी अगर कॉल आया है तो उसको पता करना मुश्किल नहीं है तो हमारी डिमांड है यथा सिग्रे जिनको जिनको कॉल आया है उन सभी लोगों के फोन जाच एजेंसी को लेना चाहिए इस पे जाच बैठनी चाहिए और दूद का दूद सराब का सराब होई जाना चाहिए मेरे साथियों मैं आपको ये बताते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है कि आप एमेले को खरीदने की बात कॉल आने की बात तो होई स्वयम डिली के डिप्टी सीयम मनी सिसोधिया ने कहा उन्हें परसनली कॉल आया अब इस लाइन को कोई भी व्यक्ती समानी रूप से नहीं लेगा एक डिप्टी सीयम को परसनली फोन आया हाला कि तब तक तो ये पता था कि उनका फोन सीवयाई ने सीज कर लिया है जैसा कि वो स्वयम बताये थे लेकिन उनका कहना कि हमको परसनली कॉल आया ऐसी इस्थिती में हम इस बात की मांग कर रहे हैं सभी लोग कि आपके किस फोन पे कॉल आया किस समय आया किस नंबर से आया या तो आप स्वयम बताएं क्योंकि वो स्वयम बताएंगे नहीं उनको तो जूट बोलने की मिश लीड करने की सोसाइटी को उनको बाटने की लोगों में नफरत फैलानी की होड लगी है लेकिन इसका जाच फोरेंसिक जाच हो ऐसा हम सभी ने मानिय एलजी साहब को पत्तर लिखा है और हमें पुरी उमीद है कि इस पर ऐसी जाच होगी जिसके कारण इस दिल्ली की जनता का जो भ्रम है वो दूर होगा हम चाहते अस्पष्ट हो भारती जनता पार्टी न तो कुछ चुपाती है और ना तो किसी को चुपाने का मौका देगी सवाल है सराब घोटाले का आप सराब घोटाले की जगा लगातार श्टैंड बदलते गए डाइवर्ड करने के लिए अब समय आ गया है कि ये जो अटेंशन डाइवर्ड करने की दुर्भावना पुर्ण कोशिस की गई है कहां से अटेंशन डाइवर्ड करना था लिकरेस कैम से शराब घोटाले से डाइवर्ड करो अटेंशन क्लासरूम में हुए घोटाले से डाइवर्ड करो अटेंशन कि हम से मीडिया के लोगों नो भी बार बार पूछा प्रवेश बर्माजी से भी पूछा रमेस विधुडी जी से भी पूछा हंसरा जंस जी सब्गोव तोंगम बीर अर्शवर्दन जी मिनात जी संजय मुझी सबसे पूछा गया है हमने पहले अपनी सारी बात कही लेकिन अब हम मानने एल जी महोदय के पास चिठी लिखके गए हैं कि हम सभी MPBJP के हम एक ग्रीड है इस बात पर कि जो डिफेमेटरी unsubstantiated allegations लगाए गए हैं इसकी जाच फोरिंसिक हो जाए ताकि दिल्ली की जनता को पता चले कि ये जो दिल्ली की गद्दी पर भोली भाली सूरत लेके बैठ गए अर्विंद केजरिवाल एन गैंग हैं वो कितने बड़े जूट को फैलाने में लगे हुए है और मुझे पूरा विश्वास है कि ऐसा करने से ही सच सामने आएगा और मैं एक बार फिर से दोहराओंगा कि जो साच है उसको आज की कोई आवश्यक्ता नहीं और मैं समझता हूँ ये पत्र दिल्ली की जनता का भरमदूर करेगा ये जाच दिल्ली के लोगों को बहुत रह बात देगा कि कौन जूट बोल रहा है अरविंद केज्रिवाल इन गैंग के जूट का परदा फासो दूद का दूद शराब का शराब हो जाए ऐसी भावना के साथ हम आपके सामने उपस्तित